नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है GURUJI WORLD EXAM STUDY platform में। This is Dheeraj Dwivedi from GURUJI WORLD। कैसे हैं आप? नीचे कमेंट जरूर हमें करें। आपका स्वास्थ्य बेहतर होगा तभी आप अच्छी तरीके से पढ़ाई कर पाएंगे। तो चलते हैं, इस वीडियो को फटाफट खत्म कर लेते हैं और ये वीडियो रहेगी सुपर फास्ट वीडियो और बहुत तेजी से इस वीडियो को व्याख्या करेंगे। साथ में जितने भी स्टेट की हमारी बहन है, हमारे भाई है, उन सभी को सैल्यूट है। आप सभी एक न दिन सफल होंगे, यानी अगले आने वाले साल में इतनी मेहनत कर लीजिएगा कि आपका कोई भी क्वेश्चन गलत ना हो। चलते हैं क्वेश्चन की बात करें। संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी। यह भारत का संविधान किस अनुच्छेद में वर्णित है? रोजाना चिल्लाता हूं गला फाड़ फाड़ के, लेकिन आज गलत नहीं होना चाहिए। कुछ ऑप्शंस हमने सटीक लिए हैं, मतलब पास में लिए हैं, पास पास, तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। राइट आंसर बच्चे बहुत बढ़िया, ऑप्शन नंबर 2 मार रहे हैं, यानी 343 मारा है आपने। क्या मारा है? 343। अब देखिएगा यहां से दो क्वेश्चन बनते हैं। एक तो यह बनता है कि संघ की भाषा है कौन सी, तो वो राजभाषा हिंदी है। याद रखना, राजभाषा अलग है, राष्ट्रभाषा अलग है। तो हिंदी क्या है? राजभाषा है। दूसरा क्वेश्चन आपसे यह बनता है, कहता है कि कौन सा अनुच्छेद है? 343 है। और एक और क्वेश्चन बनता है, कहता है कि ये अनुच्छेद 350 में क्या है। अनुच्छेद 350 में सभी राज्यों को यह दिया गया है कि भाई हिंदी का विकास करें, मतलब हिंदी का विकास की अगर बात करें तो 350 और हिंदी भाषा होगी जो देवनागरी लिपि में होगी वो संविधान में 343 में है। अगर ये पूछे कि अनुच्छेद कितने से कितने तक है हिंदी का उल्लेख संविधान में, तो 343 से 351 तक देवनागरी की लिपि होगी। और ये देवनागरी लिपि जो है ना, ये ब्राह्मी लिपि से उत्पन्न है, ठीक है ना, याद रखिएगा। तो ये सारे क्वेश्चंस कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हुए फर्स्ट क्वेश्चन में। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट हमारा है, आप सभी देखिएगा, कर, बैठ, चल आदि धातु प्रकार है। धातु का मतलब समझ रहे हैं ना आप, धातु का मतलब होता है वर्ब, बोले तो इंग्लिश में क्रिया। कर, बैठ, चल आदि रियल में देखा जाए तो ये संयुक्त क्रियाएं हैं, संयुक्त क्रियाएं। और ये एक वर्ड प्रेरणार्थक क्रिया है, एक वर्ड है मूल धातु। तो right answer option number first के साथ चला जाएगा, मूल धातु। क्या होता है सर जी? मूल धातु के साथ चला जाएगा। इसके अलावा हम आपको और बता देते हैं, ठीक है ना, प्रेरणार्थक क्रिया क्या होती है? जैसे किसी दूसरे से हमने काम करवाया, मालिक ने अपनी कार नौकर से धुलवाई, रमेश बच्चों को पढ़वाता है, ऐसे वर्ड जो दूस-, खुद ना करके दूसरे से करवाए, ऐसे क्या होते हैं? प्रेरणार्थक क्रिया होते हैं। ऐसे क्वेश्चंस आपको बहुत एग्जाम में मिलते हैं, तो आज याद कर लेना प्रेरणार्थक क्रिया में क्या डिफरेंस होता है। Right answer option number first हो जाएगा। बहुत अच्छे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की बात करेंगे। यहां कह रहा है सर जी, औलाद किस भाषा का शब्द है? हिंदी का वेस्ट क्वेश्चन अब तक माना जाने वाला ये क्वेश्चन, जो यहां पर भाषा से, लैंग्वेज से पूछा जाने वाला क्वेश्चन टॉप ट्रेंडिंग रहता है। अब देखो, जब भी हम बात करते हैं औलाद किस भाषा का शब्द है, तो आप कहते हो सर अरबी हो सकता है या तुर्की हो सकता है। हिंदी और पुर्तगाली में ज्यादा चांसेस नहीं है। राइट आंसर चला जाएगा अरबी के साथ, ऑप्शन नंबर फर्स्ट के साथ चला जाएगा, ठीक है। अब देखो एक और क्वेश्चन आता है कि ये बताओ ये नेक चलन कैस-, कैसा शब्द है? नेक चलन, कोई मुझे बताएगा नेक चलन कैसा शब्द है?
कोई मुझे नेक चलन बताएगा कैसा शब्द है? या मुझे ये बताओ उड़न तस्तरी कैसा शब्द है? उड़न तस्तरी, ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, उड़न तस्तरी। तो ये हम एक भाषा का नहीं कह सकते, ये सभी वर्ड कैसे हैं, ये आपके कैसे हैं, संकर शब्द हैं। कैसे हैं सर जी? संकर शब्द हैं। और संकर का मतलब होता है मिश्रण, दो भाषाओं से मिलने वाला। अब देखिएगा इस चीज को अगर हम आपसे बताएं कि नेक चलन में कौन-कौन से वर्ण हैं, नेक चलन में नेक आपका जो वर्ड है ना वो फारसी है, है ना, और चलन कैसा है आपका, चलन आपका हिंदी है। ऐसे ही आपका उड़न कैसा है, उड़न, उड़न आपका हिंदी है, और तस्तरी कैसा है, फारसी है। ऐसे ही आपका वर्षगांठ होता है एक वर्षगांठ, जो बहुत एग्जाम में पूछा जाता है। पहले तो ये जान लो कि कैसा शब्द है, ये एक संकर शब्द है। संकर शब्द मतलब दो भाषाओं से मिला हुआ। और ये वर्षगांठ में क्या होता है, वर्ष आपका है क्या है, संस्कृत का शब्द, और गांठ है आपका हिंदी का शब्द। तो ये सारी चीजें आपके कॉन्सेप्ट में कंफर्म होनी चाहिए, ठीक है ना। बहुत बढ़िया। अब हम चलते हैं यहां पर right answer option number first हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं, फोर। अतिधन उक्ति शब्दों की संधि करने वाला शब्द कौन सा बनेगा? अतिधन उक्ति, आपको सभी पता है कि अत्युक्ति होगा, लेकिन होगा कैसा? अत्युक्ति वाला होगा, अतियुक्ति वाला होगा। तीसरा ऑप्शन अतियुक्ति है और अति उक्ति है। अब देखो बड़ा ही कंफ्यूजन है, अतिधन उक्ति बराबर अत्युक्ति होता है, लेकिन ऑप्शंस में कौन सा है? ऑप्शंस में टू के साथ चला जाएगा अत्युक्ति। ये राइट आंसर है। क्या सर जी? ये बेस्ट आंसर है, क्योंकि यही शुद्ध शब्द होता है अत्युक्ति का। जब आपका ये होता है तभी तो आपका ती बनता है, आपको सभी को पता है। तो इसलिए राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। बहुत गजब का आंसर। चलिए बहुत बढ़िया, धुआं उड़ाइएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव का धुआं धुआं कर दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। परशुराम का पर्यायवाची शब्द नहीं है। परशुराम जयंती अभी हाल ही में निकली हुई है। अब बताना है क्वेश्चन, परशुराम का पर्यायवाची शब्द नहीं है। आप हर बहन हर भाई किसी भी स्टेट से है, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब इसलिए कर ले, बस इस बेस पर कर ले कि बस सिलेक्शन अगले साल तक सरकारी सीट ले लेनी है। परशुराम का पर्यायवाची शब्द नहीं है। भार्गव, शिवप्रिय, भृगुनंदन, रेणुकातनय, बताओ। तो सर जी अगर हम बात करें इस क्वेश्चन की, इस क्वेश्चन का अगर हम बात करें तो आप सर जी ये कहोगे, क्या सर जी ये कहोगे कि right answer option number two के साथ चला जाएगा। शिवप्रिय आपका परशुराम का पर्यायवाची शब्द नहीं है। आप सोच भी नहीं पाओ, पाए होगे कि अरे सर ये कैसे गलत हो गया। जी हाँ, बिल्कुल रियल आंसर है। बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि रेणुकातनय ये किसका पर्यायवाची है, तो आंसर में आपको परशुराम लगाना होता है। भृगुनंदन भी परशुराम का है, भार्गव भी परशुराम का है, लेकिन शिवप्रिय आपका राइट आंसर चला जाएगा। बीस परसेंट बच्चों का राइट आंसर आया है इस वीडियो से, अभी कमेंट बॉक्स में देखा मैंने। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट ये देखिएगा, थोड़ा सा यहाँ पर मिसप्रिंट है। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सेवन देखिएगा, कहता है तत्सम शब्द चुनिएगा। तत्सम का मतलब होता है कि संस्कृत का शुद्ध शब्द जो सीधे निकले हुए हैं संस्कृत से, और तत्सम का मतलब है यहां पर कि यहां पर आप भविष्य देख रहे हैं, खीर देख रहे हैं, गली देख रहे हैं, गेहूं देख रहे हैं।
हम सारे वर्ड यहाँ पर नहीं डिस्कस करेंगे क्योंकि हमने रोजाना डिस्कस कराते हैं तत्सम शब्द को। अब एक क्वेश्चन में हम पचास मिनट नहीं लगाने वाले। हमने आपको राइट आंसर बता दिया, ऑप्शन नंबर फ़र्स्ट हो जाएगा। बढ़ूं आगे, लेकिन एक और बच्चे का आंसर आ रहा होगा कि सर जी गेहूँ का बता दो। गेहूँ का मेरे भाई होता है तत्सम गोधूम होता है। खीर का आप सभी जानते हो कि खीर की बात होती है, लेकिन एक और क्वेश्चन आता है कि गोमय किसका होता है तत्सम? गोमय दोस्तों होता है गोबर का। तो गोमय और गोधूम में कंफ्यूज मत होना, ठीक है? बहुत बढ़िया। तो right answer option number first. अब मुझे कमेंट करके बताएँगे कि गली का क्या होता है। क्वेश्चन नंबर एट, खटोला में कौन सा प्रत्यय है? खटोला में कौन सा प्रत्यय है? आ, उला, ओला, औला। क्या बात है, कैसा वर्ड है। अच्छा बात करें खटोला, एक वर्ड है खटोला, और इसके पीछे जो लगता है वो कहता है सर प्रत्यय होता है, और उसमें आपका राइट आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री के साथ। बहुत बढ़िया, बेहतरीन, सभी ने सही किया है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन कितना अच्छा क्वेश्चन है। अभी मैंने पूरा चैप्टर आपको पूरे डिटेल में पढ़ाया था परसों वाले दिन, और पूरे क्वेश्चंस भी कराए थे, और ऐसी ट्रिक जबरदस्त बताई थी जो वीडियो के लास्ट इन पॉइंट पर हम इसी स्क्रीन पर आपको दे देंगे, वो वीडियो आप देख लेना, ठीक है ना। खैर यहाँ पर देखिएगा, पहले क्वेश्चन करिएगा। जो क्रिया कर्म का बोध नहीं कराती है उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं अकर्मक। अब याद कैसे करोगे? कर्म मीन्स कर्म होता है और आ मीन्स नहीं, जिसके आगे आ लग जाता है वो निगेटिव पॉइंट हो जाता है, नहीं बन जाता है। जहाँ पर कर्म की आवश्यकता ना हो वो होती है अकर्मक क्रिया। और यहीं पर होता कि जहाँ पर कर्म का बोध कराती है अगर लिखा होता तो वहाँ पर सकर्मक हो जाती। कैसे? सा माने सहित या साथ, और कर्म माने कर्म, कर्म के साथ हो वो सकर्मक और कर्म के ना बिना हो वो अकर्मक। तो right answer option number three के साथ चला जाएगा। वह सोता है, वह सोता है, तो यहाँ पर कोई कर्म नहीं है, चिड़िया उड़ती है, यहाँ पर कोई कर्म नहीं है, तो जहाँ पर कर्म नहीं है वहाँ अकर्मक। वह सेब खाता है, तो यहाँ पर कर्म है, बोले क्या खाता है, तो बोले सेब खाता है। जी हाँ, तो right answer option number three हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन, सर्वनाम का प्रकार नहीं है। सर्वनाम का प्रकार नहीं है। ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा एग्जाम में पूछे जाने वाले क्वेश्चन हैं। अब देखो यहाँ से दो क्वेश्चन बनेंगे गाइस, कैसे? यहाँ से दो क्वेश्चन बनेंगे, एक तो आएगा कि सर्वनाम कितने प्रकार के होते हैं, और एक तो आपसे बनेगा कि सर्वनाम कौन सा नहीं है। सबसे पहले ये जान लीजिएगा सर्वनाम के भेद कितने होते हैं, छह भेद होते हैं। कौन कौन से होते हैं? पुरुषवाचक होता है, ध्यान दीजिएगा मैं बोल रहा हूं आप लिख लीजिएगा। पहला पुरुषवाचक, निश्चयवाचक, ध्यान से सुनना, और वही इसमें वही क्वेश्चन आपको लगा देना है जो नहीं है। पुरुषवाचक होता है, निजवाचक होता है, प्रश्नवाचक होता है, संबंधवाचक होता है, ठीक है ना, अनिश्चयवाचक, निश्चयवाचक, ये सभी होते हैं छह प्रकार के, लेकिन गुणवाचक नहीं होता है। तो छह प्रकार के होते हैं, पुरुषवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, प्रश्नवाचक, संबंधवाचक और निजवाचक। Right answer option number four हो जाएगा। एक क्वेश्चन इलेवन लेते हैं, देखते हैं दिमाग को कितना आप चेक करते हो। पेडागोजी का क्वेश्चन, लोकतंत्र राज्य जनता में राष्ट्रीय भावना रूप में जागृत करता है। अब देखो यहाँ पर रिक्त स्थान की पूर्ति करो। मैंने ये विकल्प लिखा और मैंने रिक्त स्थान नहीं छोड़ा आपके लिए। आप देखिए सही तरीके से इस चीज को सुनना। लोकतंत्र राज्य में राष्ट्रीय भावना, यहाँ पर रिक्त स्थान है, यहाँ पर ऐसा वर्ड आपको भरना है यहाँ पर, ठीक है। आप समझ लेना, मैं, मैंने यहाँ पर जगह नहीं छोड़ी है। यहाँ पर रिक्त स्थान है, भावना डॉट डॉट रूप में जागृत करता है। ये रिक्त स्थान में क्या भरा जाएगा ऑप्शंस में? लोकतंत्र राज्य मतलब लोगों का राज्य, लोगों के द्वारा जो चुनता है, मतलब समझ रहे हो ना, जिसमें लोगों की चलती है, लोग यहाँ पर सर्वे सर्वा होते हैं। जैसे अपने, अपने यहाँ की बात करें, जनता में राष्ट्रीय भावना स्वाभाविक रूप में जागृत करता है, संकीर्ण रूप में जागृत करता है, अस्वाभाविक या अनिरंजित, ये सभी निगेटिव पॉइंट। संकीर्ण का मतलब होता है बहुत छोटा, तो right answer option number first, स्वाभाविक रूप से जागृत करता है, ये सबसे बेस्ट आंसर है। बहुत बढ़िया, धुआँ धुआँ कर दिया। क्वेश्चन नंबर बारह, जल्दी से बताइएगा कि इसका धुआँ धुआँ कैसे करना है। क्वेश्चन नंबर बारह, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे गाइस, बहुत अच्छे, बेहतरीन। तो सर जी अगर हम बात करें आपसे, क्या सर जी आपसे अगर हम बात करें कि भाई यहाँ पर राइट आंसर क्या चला जाएगा, तो देखिएगा, आपने बुलाया होता तो हम अवश्य आते, आपने बुलाया होता तो हम अवश्य आते, अर्थ के आधार पर वाक्य भेद हैं। पहले तो एक क्वेश्चन आता है कि अर्थ के आधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं। तो भैया जान लीजिएगा, अर्थ के आधार पर जो वाक्य के भेद होते हैं वो आठ भेद होते हैं। दिमाग में रखना, याद रखना हमेशा, बहुत क्वेश्चन पूछा जाने वाला है। अर्थ के आधार पर वाक्यों की संख्या होती है आठ, विधानवाचक, निषेधवाचक, प्रश्नवाचक, विस्मयादि वाक्य, आज्ञावाचक, इच्छावाचक, संकेतवाचक, संदेहवाचक। विधान, निषेध, प्रश्नवाचक, विस्मयादि, आज्ञा, इच्छा, संकेत और संदेह। ये वीडियो को रोक रोक के लिख लेना, ठीक है ना, हर क्वेश्चन को नहीं लिखना है। तो आठ प्रकार के होते हैं, राइट आंसर चला जाएगा आपने बुलाया होता तो मैं जरूर आता, ठीक है। अब बताओ इसमें क्या हो जाएगा। अगर बारिश अच्छी होती तो फसल भी अच्छी होती, अगर आज तुम जल्दी उठ जाते तो स्कूल के लिए लेट नहीं होते, अगर हम थोड़ा और तेज चलते तो बस नहीं छूटती। ये सभी संकेतवाचक हैं, ठीक है। Right answer option number three के साथ चला जाएगा। अगर आपने बुलाया होता तो मैं जरूर आता, ये सभी संकेतवाचक हैं, याद रखिएगा। किसी मुद्दे पर लेख लिखने में उस ताजी घटना का उल्लेख करना जिसके कारण वह मुद्दा चर्चा में आया। एक मुद्दा है जो बहुत गर्मा गर्मी का चल रहा है कोई भी पत्रकारिता, पत्रकारिता के क्षेत्र में, न्यूज के क्षेत्र में, और उस लेख में क्या है कि वो ताजी घटना थी और उसका उल्लेख करना जिसके कारण वह मुद्दा चर्चा में आया, वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है दोस्तों न्यूज पेग कहलाता है। क्या सर जी कहलाता है? न्यूज पेग कहलाता है। Right answer option number four हो जाएगा। ये पैग वाला नहीं जो आजकल चल रहा है, पैग की दुकानें खुल गई है ना, हाँ जी, लॉकडाउन में, बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, बात करेंगे चौदह नंबर की।
स्क्रीन साफ हो चुकी है। भक्ति रस का स्थायी भाव है, भक्ति रस का स्थायी भाव है गाइस। बहुत तेजी से आंसर करेंगे, फटाफट फटाफट आंसर करेंगे। भक्ति रस का स्थायी भाव है। सबसे पहले अगर हम बात करें, कहीं कहीं किताबों में रस आठ प्रकार के होते हैं, कहीं कहीं नौ प्रकार के होते हैं, कहीं कहीं दस प्रकार के होते हैं, कहीं कहीं ग्यारह प्रकार के होते हैं। याद रखना, भरत मुनि के अनुसार रसों की संख्या आठ बताई थी, ग्यारह वर्तमान में रस हैं, ठीक है ना। और रसों में हर रस में कोई ना कोई स्थायी भाव होता है। जैसे श्रृंगार की बात करें तो श्रृंगार में क्या होता है, श्रृंगार में आपका होता है रति। निर्वेद में क्या होता है, निर्वेद की, अगर निर्वेद जो स्थायी भाव होता है उसका होता है क्या होता है, शांत रस। शांत रस का निर्देह होता है। पुत्र स्नेह की अगर हम बात करें तो वात्सल्य होता है, वात्सल्य होता है, ठीक है। और ये राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। भक्ति रस का स्थायी भाव होता है देवरति या भक्ति या भगवत प्रेम, क्योंकि भगवत प्रेम का मतलब होता है कि भगवान के लिए आप जो है भक्ति करते हैं, तो right answer option number four हो जाएगा। सारी चीजें आपको मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं। एक और इंपॉर्टेंट अच्छे तरीके से याद रखना है, बीभत्स का होता है घृणा या जुगुप्सा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, निम्नलिखित में से कौन सा तद्भव नहीं है? अब तद्भव तत्सम में मैं ज्यादा समय नहीं लूंगा, हमने आपको बताया है तत्सम तद्भव में आपको खुद अच्छी तरीके से रोजाना क्वेश्चंस एक दो दे देते हैं। फूल की बात करते हो सर सुमन होता है, है ना। ऐसे मुझे आपको बताना है, आपसे दो क्वेश्चन करेंगे कि धूल का क्या होता है, गेह का क्या होता है। तद्भव शब्द क्या होता है, ये सभी आपके कैसे हैं, तद्भव नहीं है, मतलब ये तद्भव है, ये तद्भव है, ये ये वाला तद्भव है, और right answer option number two के साथ चला जाएगा। ये कैसा है, ये आपका तत्सम है। देह जो है ना, ये देह आपका तत्सम है। बहुत एग्जाम में पूछा जाने वाला है, एक बार आरओ में आया था, एक बार tet exam में आया है, ठीक है ना। कहाँ की आया tet exam में, एमपी में आया है, ठीक है ना, एमपी में आया है छोटे लेवल एग्जाम्स में। और अगर हम बात करें, ये जो देह, देह की बात करें, ये वाला जो एक एग्जाम पड़ता है आपका यहाँ पर आ, क्या नाम, राजस्थान यानी रीट परीक्षा में जो ग्रेड, ग्रेड का टीचर है उसमें पूछा गया था। अब ये आसान नहीं है, आप समझ रहे हो कि बहुत आसान क्वेश्चन है, ठीक है ना, इसलिए यहाँ पर इस क्वेश्चन को टाइप किया है। तीन एग्जाम्स में मैंने देखा इस क्वेश्चन को और अच्छी तरीके से यहाँ पर इसको करिएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह, हो सकता है मे भी आपके एग्जाम में आए, बिहार वाली परीक्षा में, उत्तर प्रदेश वाली परीक्षा में, हिमाचल प्रदेश, महाराष्ट्र, ठीक है ना, तो ये सभी देखिएगा, पंजाब हरियाणा वाले क्षेत्र बहुत अच्छी तरीके से। क्वेश्चन नंबर सोलह, कौन सा विलोम युग्म गलत है? मूक का वाचाल, मूक का मतलब होता है कम बोलना, वाचाल का मतलब होता है ज्यादा बोलना। संपन्न विपन्न, संपन्न का विपन्न होता है, बिल्कुल सही बात है। सम्मुख का बेमुख होता है, लेकिन मितव्ययी का अल्पव्ययी नहीं होता है। Right answer option number three. मितव्ययी मतलब होता है कम खर्चीला, अल्पव्ययी मतलब होता है कम खर्चीला। मितव्ययी का क्या हो सकता है बताओ, मितव्ययी का क्या हो सकता है, कमेंट करके फटाफट बताओ कि मितव्ययी का क्या होगा। अतिव्ययी होगा क्या? कंफर्म करके जल्दी से बताओ भाई, मितव्ययी का ज्यादा के लिए होगा या कम के लिए होगा? तो वो तो समान ही है। Option number three is right answer, क्योंकि हमसे पूछा था गलत, तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह, क्वेश्चन नंबर सत्रह की बताएँगे। क्वेश्चन नंबर सत्रह बताएँगे, फटाफट बताएँगे। बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे। हाँ जी तो मितव्ययी का जो आप बच्चे कह रहे हैं सर अपव्ययी होता है, अपव्ययी होता है, अभी भी आंसर नहीं आया, चलो मैं ही बता देता हूँ, मितव्ययी का क्या होता है, अपव्ययी होता है, आपको बता दिया। ये क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन बहुत टफेस्ट क्वेश्चन में जाने जाने वाला अभी तक का क्वेश्चन है। सत्रहवां नंबर, किस वाक्य में विराम चिन्ह संबंधी विसंगति है? विराम चिन्ह, विराम चिन्हों की संख्या संख्या कितनी है, आप कमेंट करके बताएँगे। विराम चिन्हों की संख्या कितनी है? विराम चिन्हों की संख्या कितनी है? बीस है क्या? विराम चिन्हों की संख्या, विराम चिन्हों की संख्या कितनी है? विराम चिन्हों की संख्या कामता प्रसाद द्वारा दी गई है बीस, ठीक है, बीस संख्या है। और राइट आंसर राम श्याम और विजय दिल्ली गए सही है। आप कानपुर से कब आए, कब के लिए यहाँ पर प्रश्नवाचक सही है। वाह, आपने तो कमाल कर दिया, वाह के लिए हमने विस्मयादि चिन्ह लगाया, ठीक है ना, बिल्कुल सही है। Right answer option number first हो जाएगा। अब मुझे आपको यह बताना है कि कहां पर गलती है। एक्चुअल में जब भी हम देखते हैं इसमें दो गलतियां हैं। एक मैं आपको बता देता हूं कि निराला जब भी हम ऐसे लिखते हैं तो हमेशा इसको डबल ब्रैकेट में लिखते हैं, ठीक है ना, डबल ब्रैकेट में ऊपर लिखते हैं। ये ब्रैकेट नहीं चिन्ह है, ये विराम चिन्ह कौन सा है ये आपको भी बताना है कि जब भी हम कोई चीज लिखते हैं तो उसको हम यहाँ पर ऐसे कर देते हैं, क्या मतलब है इसका, ठीक है। बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पर अच्छी तरीके से बताना है कि कौन सी एक गलती है, कौन सी दूसरी गलती है। Right answer option number first के साथ चला जाएगा। बहुत अच्छे। क्वेश्चन नंबर अठारह, इनमें किन शब्दों की गणना अव्यय के अंतर्गत की जाती है? अव्यय का मतलब होता है जिनका लिंग वचन चेंज नहीं होता है मेरे भाई, सही तरीके से याद रखिएगा। क्रिया विशेषण शब्द, क्रिया शब्द, विशेषण शब्द या संज्ञा शब्द। तो देखिएगा अव्यय के अंतर्गत की जाती है वो होते हैं क्रिया विशेषण शब्द। क्या होते हैं? क्रिया विशेषण शब्द। बहुत अच्छे। एक और क्वेश्चन बहुत सिंपल सा लिया है, देखते हैं कितने बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर गलत देते हैं। सही तो बहुत सारे बच्चे देंगे, गलत वाले बच्चे दिखाना है। अवनी शब्द, अपना स्कोर चेक करते जाइएगा फटाफट। अवनी शब्द का विलोम क्या है गाइस? अवनी, अवनी का मतलब होता है उल्टा, अगर हम देखें अवनी का उल्टा होता है आसमान। आसमान, आसमान क्या है इसमें? आसमान नहीं है, आसमान नहीं है तो फिर क्या लगाओगे बताओ? अवनी यहां पर आसमान नहीं है तो फिर क्या लगाओगे? अवनी का मतलब होता है पृथ्वी होता है, तो पृथ्वी का विलोम तो ऊपर जाएगा ना, फिर ऊपर आसमान पर जाएगा तो अंबर नहीं हो जाएगा। सिंपल सी बात है भाई, पाताल में थोड़ी ना जाएगा। जी हाँ, बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, किस रचनाकार को, किस रचनाकार को महापंडित की उपाधि दी गई? किस रचनाकार को महापंडित की उपाधि दी गई?
महापंडित की उपाधि दी गई। बहुत अच्छे बहुत अच्छे, बेहतरीन गाइज, बेहतरीन बेहतरीन। तो सर जी अगर हम बात करें, क्या सर जी अगर हम बात करें यहां पर राइट आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर फोर के साथ। राहुल सांकृत्यायन जिन्हें महापंडित की उपाधि दी जाती है, हिंदी के एक प्रमुख साहित्यकार थे। वे एक प्रतिष्ठित बहुभाषाविद थे, भाषाओं का बहुत ही जानकार थे। बीसवीं शताब्दी के ये राहुल सांकृत्यायन थे। उन्होंने यात्रा वृत्तांत, यात्रा साहित्य तथा विश्व दर्शन के क्षेत्र में साहित्यिक योगदान दिया और हिंदी यात्रा साहित्य में पितामह कहे जाते हैं। याद रखिएगा, ये पितामह कहे जाते हैं हिंदी साहित्य के, हिंदी यात्रा साहित्य के, ठीक है ना। राइट आंसर ऑप्शन नंबर फोर के साथ चला जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, गरल सुधा रिपु करही मिताई लोकोक्ति का अर्थ क्या है? एक्चुअल में इस चीज को अगर हम देखें तो यहां पर लोकोक्ति है, लोगों के बीच में प्रचलित को हम लोकोक्ति कहते हैं। मुहावरे लोकोक्ति में बहुत बड़ा डिफरेंस होता है, है ना। लोकोक्ति का अर्थ क्या है? आप देखो, गरल सुधा रिपु करही मिताई, यहां पर आपसे क्वेश्चन पूछा है गरल सुधा रिपु करही मिताई, गरल सुधा रिपु करही मिताई। हाँ जी, बहुत बढ़िया। तो अगर हम बात करें यहां पर ये हनुमान जी और श्री राम जी के बीच का है, लंका संवाद से रिलेटेड अगर हम बात करें तो यहां पर कहा गया था कि राम के नाम के साथ रहने पर भी जहर अमृत के समान हो जाता है, यानी जहर और अमृत को मिलन की बात करी है। और जहर अमृत आपस में आप सभी जानते हो अपोजिट होते हैं। और ये बताओ जहर अमृत का यहां पर एक समावेश लिया गया है, जहर यानी दुश्मन, <coughs> माफी चाहेंगे, और अमृत मतलब मित्र, दो विरोधी स्वभाव वालों का मिलन, ये आपका अर्थ बताता है। ये right answer option number three के साथ चला जाएगा। सुंदरकांड में इस चीज को दिखाया जाता है। बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, मूल शब्द एवं प्रत्यय की दृष्टि से सही विभाजन नहीं है। पहले तो ये देखो कौन कौन से सही विभाजन हैं और कौन कौन से नहीं हैं। बहुत अच्छे। तो देखिएगा अगर हम बात करें लुहार प्लस लोहा धन आर, लुहार, आर प्रत्यय लग रहा है आर, कसेरा में एरा, घुमाओ में आओ, ये सभी सही हैं, लेकिन महत्व में तो नहीं निकाल सकते हम, यही राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि यही गलत है, विभाजन सही नहीं है। बहुत अच्छे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, हिंदी शब्दकोश में, माफी चाहेंगे, हिंदी शब्दकोश में, एक मिनट, एक सेकेंड, हाँ अब देखिएगा, हिंदी शब्दकोश में त्रा किस वर्ड के बाद आता है? जब भी मैं आपसे कहता हूं कि छा किस वर्ड के बाद में आता है तो आप कहते हो का प्लस सा की बात होती है तो का के बाद आता है। ऐसे अगर मैं आपसे कह दूं कि स्रा किस वर्ड के बाद आता है तो आप, मैं आपसे कह दूं कि इसके बाद। अगर मैं आपसे कह दूं कि त्रा किसके बाद आता है तो मैं आपसे कहूं कि ता प्लस रा के, रा से बनने वाला ये शब्द होता है तो ता के वर्ड के बाद आएगा, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट के साथ चला जाएगा। ये चीजें समझो।
त्रा जो है ता और रा से बनता है, हलंत से बनता है, ना कि बिना हलंत से। ऑप्शन नंबर फ़र्स्ट के साथ चला जाएगा। इन चीज को बहुत अच्छी तरीके से आपको नजरअंदाज नहीं करना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, सा उपसर्ग से निर्मित शब्द नहीं है। सोदाहरण, सहानुभूति, सो उल्लास, साहित्य। सा धन उदाहरण, साधन अनुभूति, साधन हित, साधन अनुभूति हो जाएगा क्या बताओ मुझे? नहीं हो पाएगा ना। साधन उल्लास, उल्लास, साधन हित, है ना। सा माने अच्छा की बात कर लेते हैं, हित माने मतलब जो है हित करने वाला, या कुछ भी हम कर लो। तो यार सिंपल सी बात अगर हम कहें कि यहाँ पर उपसर्ग से निर्मित नहीं है तो ऑप्शन नंबर जो टू देख रहे हैं वो साधन अनुभूति नहीं निकला, फिर हाँ कहाँ जाएगा? तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर टू के साथ चला जाएगा। हम इसको तोड़ तोड़ के देखते हैं, जो तोड़ने में नहीं बन रहा है वही आपका राइट आंसर हो जाएगा। बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, गलत नहीं होना चाहिए किसी का। स्वर संधि से निर्मित शब्द नहीं है। संधियाँ नहीं देखी हैं, यड़ दीर्घ आपने अगर नहीं देखा है तो गुरुजी वर्ड संधि ट्रिक आपको सर्च कर लेना है यूट्यूब में, और पहली वीडियो खुल जाएगी, वही देख लेना है। दस मिनट में आपका संधि मात्रा को देखकर ही आप पहचान जाओगे कि कैसी संधि है। स्वर संधि से निर्मित शब्द नहीं है अत्याचार, उत्थान, भानुदय, स्वभाराधना। देखिए क्या स्वर संधि की बात कर रहा है, अतिधन आचार की बात कर रहा है, ये सभी कैसे हैं? भानुदय ये कैसे कैसे है? नहीं है। अब नहीं है पूछा था तो बच्चे कह रहे सर ऑप्शन नंबर टू के साथ चला जाएगा, बिल्कुल चला जाएगा, क्योंकि ये वाला जो है ना उत्थान, अगर आप करोगे ना उत्धन थान होता है, तो जिसमें भी वर्ड में हलंत लग जाती है तो वो क्या बन जाता है सर? व्यंजन बन जाता है, व्यंजन संधि होती है, पहचान होती है। अब ये अतिचार में आपको सर ये भी तो सेम लग रहा है, नहीं, उतधन थान यहाँ था, यहाँ तो अतिधन आचार की बात होती है, इसलिए वहाँ पर ती बन गया है, यहाँ थी नहीं बना, यहाँ उत बना है, इसलिए right answer option number two yes. बाद बाकी सारी आपकी स्वर है, ये वाली व्यंजन हो जाएगी। बहुत अच्छे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, ये रहा आपके लिए प्रश्न आज का होमवर्क का। पूरे वीडियो में मैंने ये नहीं कहा कि चैनल को लाइक कर देना, वीडियो अच्छा लगे, हो सकता है बहुत सारे अनलाइक कमेंट्स भी आ चुके हैं, वीडियो को बनाने बनाने से स्टार्ट करने से पहले ही बहुत सारे अनलाइक आ चुके थे, कोई दिक्कत नहीं है, आप सभी का प्यार ही बहुत काफ़ी है। अनलाइक वाले भी कभी लाइक करेंगे मेरे भाई, याद रखना, आप सभी को सैल्यूट है, कोई दिक्कत नहीं है, आपको ज्ञान मिलता रहे, लाइक अनलाइक की तो बात छोड़ो, आप सभी को ज्ञान मिलता रहे। आप सभी के लिए ट्वेंटी सिक्स आपका होमवर्क में रहेगा, थोड़ी देर में नेक्स्ट वीडियो आएगी। जय हिंद, वंदे मातरम। सुबह ग्यारह से लेकर रात के ग्यारह बजे तक क्लासेस सिलसिला चलता रहता है। नेक्स्ट वीडियो आपको यहाँ पर स्क्रीन पर मिल जाएगी अभी, ठीक है ना, स्क्रीन पर यहीं पर मिल रही है, और उसको क्लिक करो, आगे भी वॉच करते रहो। आदाब, सत श्री अकाल, जय महाकाल, इंकलाब जिंदाबाद।